लुब्रिकेंट सेक्टर की लोकप्रिय कंपनी कैस्ट्रॉल इंडिया लिमिटेड के आगे जाकर भविष्य में Castrol India share price target 2024, 2025, 2026, 2030 तक क्या निकाल कर सकते हैं, इसकी जानकारी इस आर्टिकल में देने वाले हैं। Castrol India share price target 2024। Company का कुल मार्केट कैप अठारह हज़ार पाँच सौ इक्कीस दशमलव तीन दो करोड़ का है और कंपनी पूरी तरह से कर्ज मुक्त है, जिसके तहत तो साल 2024 में आपको इसका पहला टारगेट दो सौ बीस रुपये, दूसरा टारगेट दो सौ पचास रुपये तक जा सकता है। Castrol India share price target 2025। Company के पिछले तीन साल का रेवेन्यू ग्रोथ उन्नीस दशमलव एक नौ प्रतिशत का है, जो ठीक है, लेकिन कंपनी इसमें और बढ़त भविष्य में हासिल करती है तो साल 2025 में इसका पहला टारगेट आपको दो सौ अस्सी रुपये और दूसरा टारगेट तीन सौ दस रुपये तक जा सकता है। Castrol India share price target 2026। Company ने पिछले एक साल में सतहत्तर दशमलव तीन प्रतिशत सी ए जी आर रिटर्न प्राप्त करके दिए हैं और भविष्य में कंपनी ऐसी है रिटर्न प्राप्त करके देती है तो साल 2026 में इसका पहला टारगेट आपको तीन सौ चालीस रुपये, दूसरा टारगेट तीन सौ अस्सी रुपये तक जा सकता है। Castrol India share price target 2024। Company के कुल नेट सेल्स पाँच साल पहले दिसंबर 2019 के डाटा के अनुसार तीन हज़ार आठ सौ छिहत्तर दशमलव आठ दो करोड़ के थे, तो वर्तमान में अब पाँच हज़ार चौहत्तर दशमलव छः एक करोड़ के हुए हैं। मतलब कंपनी में ग्रोथ हासिल किया और आने वाले पाँच साल में भी ऐसी ग्रोथ होती है तो साल 2030 में इसका पहला टारगेट आपको आठ सौ रुपये और दूसरा टारगेट नौ सौ रुपये तक जा सकता है। कैस्ट्रॉल इंडिया शेयर की मजबूती। कंपनी की प्रमोटर की होल्डिंग इक्यावन प्रतिशत की है। वर्तमान में कंपनी पूरी तरह से कर्ज मुक्त है। कंपनी के पास एक हज़ार एक सौ निन्यानवे दशमलव सात नौ करोड़ का फ्री कैश फ्लो उपलब्ध है। कंपनी में पिछले एक साल में सतहत्तर प्रतिशत के रिटर्न प्राप्त करके दिए हैं। कैस्ट्रॉल इंडिया शेयर की कमजोरी। पिछले पाँच साल में तीन पॉइंट वन परसेंट सी ए जी आर रिटर्न दिए हैं। डिस्क्लेमर, Equity News का विजन भारत में वित्तीय साक्षरता को बढ़ावा देना है। हम जो सामग्री पोस्ट करते हैं वह विशुद्ध रूप से शिक्षा और मनोरंजन के उद्देश्य से है। हम सेबी पंजीकृत वित्तीय सलाहकार नहीं हैं, इसलिए हम कोई निवेश या वित्तीय सलाहकार सेवाएं प्रदान नहीं करते हैं। आप अपने पैसे और अपने फैसलों के लिए पूरी तरह जिम्मेदार होंगे। कृपया अपने वित्तीय निवेश के लिए किसी सेबी पंजीकृत वित्तीय सलाहकार से परामर्श लें।